बिहार की सियासत में इन दिनों आनंद मोहन को लेकर काफी चर्चे हैं। उनकी रिहाई को लेकर कई सियासी कयास भी लगाए जा रहे हैं। जहां मायावती मुखर होकर नीतीश सरकार के इस फैसले का विरोध कर रही हैं, तो वहीं बीजेपी भी चाहकर विरोध नहीं कर पाने की स्थिति में है। इसको लेकर बिहार में राजनीति भी जोरों पर है। सियासी गलियारे में नफा नुकसान की चर्चा भी है। दरअसल बिहार के इस पूर्व बाहुबली नेता की और सवर्णों में अच्छी खासी पकड़ है। बताते चले कि युवा आईएएस ऑफिसर जी कृष्णैया की हत्या में उम्र कैद की सजा काट रहे आनंद मोहन आजाद भारत के ऐसे नेता हैं जिन्हें फांसी की सजा सुनाई गई थी, मगर बाद में वही सजा उम्र कैद में बदल दी गई और अब बिहार सरकार ने जेल की नियमावली में ऐसा बदलाव किया कि उनकी रिहाई ही हो गई। आइए सबसे पहले जानते हैं कि आखिर आनंद मोहन कौन है। anand mohan bihar के सहरसा जिले के पचगछिया गांव से आते हैं। आनंद की सियासी एंट्री महज 17 साल की उम्र में हो गई थी। उन्होंने साल 1974 में जेपी आंदोलन के दौरान बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। इमरजेंसी के दौरान पहली बार वे 2 साल जेल में रहे। 90 के दशक आते आते उनका कद बढ़ता गया। 1990 में महिषी सीट से जनता दल के टिकट पर चुनाव जीते। सवर्णों के हक के लिए उन्होंने 1993 में बिहार पीपल्स पार्टी बनाई। 1996 और 1998 में शिवहर लोकसभा सीट से सांसद भी रहे। बाहुबली नेता आनंद मोहन के सियासी कद की बात करें तो इनकी बिहार के सवर्णों और खासकर राजपूतों में अच्छी खासी पकड़ है। वे खुद भी राजपूत जाति से आते हैं। ओबीसी आरक्षण के समय भी उन्होंने सवर्णों के लिए आवाज उठाई थी। वहीं बिहार की सियासत में भी राजपूत समुदाय गेम चेंजर रोल निभाता रहा है। बिहार में ये कुल आबादी का करीब 5% है। वहीं राजपूतों का बिहार की 9 लोकसभा सीटों और 30 से 35 विधानसभा सीटों पर अच्छा खासा प्रभाव भी है। यही वजह है कि बीजेपी आनंद मोहन की रिहाई पर कुछ बोलने से बचती नजर आ रही है। जेडीयू के जनाधार को बढ़ाने का सपना देख रहे नीतीश के लिए आनंद मोहन तुरुप के इक्के से कम नहीं है। माना जा रहा है कि आनंद मोहन की रिहाई से महागठबंधन को काफी फायदा होने की संभावना है। महागठबंधन को उम्मीद है कि आनंद मोहन की रिहाई से बिहार के राजपूत समाज का समर्थन मिल सकता है। इसके पीछे की मंशा यह भी मानी जा रही है कि महागठबंधन के पास फिलहाल कोई बड़ा राजपूत चेहरा भी नहीं है। हालांकि ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि आनंद मोहन की रिहाई और फिर सक्रिय राजनीति में आने से नीतीश और tejashwi yadav को कितना सियासी फायदा होता है।